हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रश्मि और आप देख रहे हैं political science in 10 minutes. आज के इस वीडियो में हम socialism मीन्स समाजवाद को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि हम जानते हैं Political Science में ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। साथ ही साथ हमें socialism वर्ड अपने डे टू डे लाइफ में भी अक्सर सुनने को मिलता रहता है। तो आइए समझते हैं socialism और उसकी आइडियोलॉजी को। ये कुछ मेरे बारे में ब्रीफ इन्फॉर्मेशन है। मैंने नेट और जे आर एफ क्वालिफाई किया है। साथ ही साथ अभी मैं जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से पी एच डी कर रही हूँ। socialism को समझने से पहले आपको capitalism को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सोशलिस्ट आइडियोलॉजी का इमर्जेंस हमें capitalism के अपोज में ही दिखाई देता है। अगर आप capitalism को डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप capitalism को डिटेल में समझ सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पर आपको capitalism को ब्रीफ में डिस्कस कर देती हूँ। आप capitalism को एक ऐसे इकोनॉमिक सिस्टम के रूप में समझिए जहाँ पर जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होता है, मतलब जो उत्पादन के संसाधन होते हैं, उस पर सारा हक या जो ओनरशिप होता है वो प्राइवेट, प्राइवेट का होता है, मतलब प्राइवेट ओनरशिप होता है। और प्राइवेट ओनरशिप होने का रिजल्ट ओवर द टाइम ये हुआ कि सोसाइटी में क्या हुआ कि अ, अमीर और अमीर होता गया और गरीब और, और गरीब होता गया, जिससे सोसाइटी में क्या हुई, इनइक्वालिटी आई। और यही इनइक्वालिटी का विरोध करता है socialism, और socialism इसे दूर करने की ही बात करता है। तो अब हम socialism को डिटेल में डिस्कस करेंगे। समाजवाद मीन्स socialism एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो सारे मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, उत्पादन के संसाधन होते हैं, इंडस्ट्री होती है, या फिर इसे ऐसा समझिए कि जहाँ पे रिसोर्स जनरेट होता है, ठीक है, वो सबके पब्लिक ओनरशिप की बात करता है, मतलब सामाजिक स्वामित्व की बात करता है। लेकिन जो Capitalist System में हमने क्या देखा था, यही सामाजिक स्वामित्व किसके पास होता है, प्राइवेट लोगों के पास होता है, और socialism में ये हमें पब्लिक ओनरशिप के रूप में दिखाई देता है। तो आप इसे ऐसा समझिए कि ये जो आइडियोलॉजी थी वो capitalism और लिबरलिज्म के विरोध में आई थी, ठीक है, क्योंकि जो दोनों आइडियोलॉजी थी capitalism और लिबरलिज्म, ये प्राइवेट प्रॉपर्टी को बढ़ावा देती थी, ठीक है, और जिसका रिजल्ट क्या हुआ था कि सोसाइटी में इनइक्वालिटी आ गई थी और सोसाइटी जो है वो सो, जो सोसाइटी का जो सोशल क्लास था वो डिवाइड हो रहा था। पहला सोशल क्लास था कैपिटलिस्ट क्लास जो अमीर लोगों का होता था, और दूसरा हो रहा था वर्कर क्लास, ठीक है, जो कि मजदूरों का होता था। तो इन्हीं इनइक्वालिटीज़ को दूर करने की बात करता है socialism. समटाइम्स हम socialism और कम्युनिज्म को एक ही समझ लेते हैं, ठीक है, पर दोनों में डिफरेंसेस होते हैं जो हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर मैं, अ, socialism वर्ड, वर्ड के ओरिजिन की बात करूं तो इसका ओरिजिन हमें लैटिन वर्ड सो, सोशियरे से मिलता है, जिसका मतलब होता है टू शेयर और कंबाइन। तो आप इसे याद रखिएगा।
तो आइए इस स्लाइड में हम socialism की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को भी डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें सबसे पहला है पब्लिक ओनरशिप। ठीक है, इसका मतलब होता है कि जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होंगे उस पर पब्लिक ओनरशिप होगा, मतलब उत्पादन के संसाधन जो होंगे उस पर किसी एक व्यक्ति का स्वामित्व ना होकर पूरे सोसाइटी के, पूरे सोसाइटी का स्वामित्व होगा। वहीं इसकी अगली विशेषता होती है supports equal equality and equal opportunity. मतलब socialism जो होता है वो हर एक इंडिविजुअल के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी, इक्वालिटी की डिमांड करता है, जहाँ पर हर लोगों को उनकी बेसिक नीड पूरी हो सके, जैसे कि शेल्टर हो गया, फूड हो गया, जस्टिस हो गया, वो उनको प्रॉपरली मिल सके। वहीं अगर हम इसकी अगली विशेषता देखें तो ये कम्युनिटी और कॉपरेशन की बात करता है। और ये कम्युनिटी और कॉपरेशन कैसे अचीव होगा? ये ऐसे अचीव होगा जब हर इंडिविजुअल साथ में काम करेगा। जब हर इंडिविजुअल साथ में काम करेगा तो उनके बीच कोई भी कंपटीशन की भावना नहीं रहेगी। तो कंपटीशन की भावना नहीं रहेगी तो किस चीज़ की भावना होगी? कॉपरेशन की भावना होगी। और यही कॉपरेशन एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी डेवलप करेगा। जो कम्युनिटी होगी वो इगैलिटेरियन होगी और यहाँ कोई भी क्लास डिफरेंसेस नहीं होंगे ऐसी कम्युनिटी में। वहीं अगर socialism के इकोनॉमिक सिस्टम की बात की जाए तो ये सेंट्रलाइज्ड होगा, जहाँ पर लोगों की सेंट्रलाइज होगा मतलब सारा जो पावर होगा इकोनॉमी का, जो कंट्रोल होने का, वो सेंटर में होगा, जहाँ पर लोगों को उनकी योग्यता और उनके कार्य के अकॉर्डिंग सैलरी दी जाएगी। इस स्लाइड में मैं आपको socialism को करंट एग्जांपल देके समझाने वाली हूँ। तो इसमें हम दो अलग-अलग कंट्रीज़ का एग्जांपल लेंगे, जिसमें पहला है यूएसए और दूसरा है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़। ठीक है, तो जैसा कि हम जानते हैं जो यूएसए है वो एक कैपिटलिस्ट कंट्री है, क्योंकि वहाँ पे जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होता है वो प्राइवेटली ओन किया जाता है, इसलिए रिसोर्सेज का डिस्ट्रीब्यूशन भी जो होता है वो प्राइवेटली होता है। अब हमने देखा कि यूएस एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी है और उस कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जो हाई क्वालिटी एजुकेशन भी है वही कैपिटलिस्ट लोग प्रोवाइड करते हैं और वो जो प्रोवाइड करते हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। ठीक है, अब, अब उस एजुकेशन को जो बहुत ही हाई क्वालिटी एक्सपेंसिव एजुकेशन है उसको केवल वही लोग अफोर्ड कर सकते हैं जिसके पास वेल्थ होता है। इसलिए हमने देखा कि बेटर एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी उन्हें ही मिली जिनके पास वेल्थ था या मनी थी, और जिनके पास वेल्थ नहीं था वो हाई क्वालिटी एजुकेशन उन्हें नहीं मिल पाया। इससे, इससे इसका क्या रिजल्ट हुआ? इससे ये हुआ कि एक सोसाइटी में एक इनइक्वालिटी क्रिएट हो गई जस्ट बिकॉज ऑफ capitalism. लेकिन मैं अगर इसका कंपैरिजन स्कैंडिनेवियन कंट्री से करूं, जो कि है फिनलैंड, स्वीडन, डेनमार्क, ये सारी कंट्रीज़ अपने सिटीजन्स को फ्री में हाई क्वालिटी एजुकेशन भी प्रोवाइड करती हैं, साथ ही साथ हेल्थ फैसिलिटी भी प्रोवाइड करती है ताकि सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके और सबका इक्वल डेवलपमेंट हो। जो यही जो कंसेप्ट है वही हमें अर्ली socialism के आइडिया में देखने को मिलता है। तो जो socialism का कोर आइडिया इसी बात पे बेस्ड है कि अगर हम सोसाइटी में सारे क्लास को ख़त्म कर दें तो हम सही मायने में एक सोशलिस्ट सोसाइटी की स्थापना कर पाएंगे जो कि टोटली इक्वल, इगैलिटेरियन होगा। ठीक है, तो अगर मैं एक और बात बता दूं, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात याद रखने वाली है कि जो socialism का जो कंसेप्ट होता है वो अपने आप में एक अम्ब्रेला कॉन्सेप्ट है। मतलब लोगों ने socialism को डिफरेंट सोशो इकोनॉमिक सिस्टम में अपने अकॉर्डिंग इंटरप्रेट किया है। इसको भी मैं एग्जांपल से समझाती हूँ। अगर हम यूएसएसआर को देखें तो वो अपने आप को रियल सोशलिस्ट कंट्री डिक्लेयर करता था, मतलब नाइनटीन नाइन्टीज़ के पहले, ठीक है, जब तक उसका डिसइंटीग्रेशन नहीं हुआ था। वहीं हम अगर स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ को देखें तो ये सारे कंट्रीज़ जो हैं वो सोशल, सोशल प्रोग्राम को, जो जितने भी सोशलिस्ट प्रोग्राम हैं उनको अडॉप्ट की हुई हैं, लेकिन capitalism के साथ। ठीक है, मतलब वो कैपिटलिस्ट सिस्टम के प्रमोट, Capitalist System को तो वो प्रमोट करती ही है, साथ ही साथ वो सोशलिस्ट जितने भी प्रोग्राम है उसको भी उन्होंने अडॉप्ट करके रखा है। और अगर हम इनका कंपैरिजन करें तो जो बाकी सोशलिस्ट कंट्री होती हैं और ये जो, ये जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ होती हैं, इनका एचडीआई हमेशा अच्छा परफॉर्म करता है। इसलिए ये कहा जा सकता है कि socialism में भी डिफरेंट वेरिएशन देखने को मिलता है। ठीक है, जिसकी, जिसकी आगे हम चर्चा करेंगे अपनी अगली स्लाइड में। पिछले स्लाइड में जिस वेरिएशन की बात मैंने की थी socialism में, वो हम उसके टाइप्स के रूप में देखेंगे, जिसमें है utopian socialism, democratic socialism, fabian socialism, evolutionary socialism, guild socialism and scientific socialism. तो आइए इसे हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। इसमें हम देखते हैं पहला utopian socialism. तो ये जो utopian socialism का विचार था वो हमें नाइनटीन सेंचुरी में दिखाई देता है, जिसके तीन प्रोमिनेंट थिंकर रहे हैं जिसको आपको याद रखने हैं। पहला है रॉबर्ट ओवन, दूसरा है सेंट साइमन और तीसरा है चार्ल्स फोरियर। ठीक है, ये तीनों ने वर्कर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की बात की थी। तो अगर मैं रॉबर्ट ओवन का नाम लूँ तो रॉबर्ट ओवन कहते हैं, इन्होंने इंग्लैंड में एक ऐसे कोऑपरेटिव मूवमेंट को स्टार्ट किया था जिसके तहत ऐसे एक्सपेरिमेंटल सोसाइटी बनाने की बात की जहाँ पर कैपिटलिस्ट वर्कर क्लास सब साथ मिलकर काम करेंगे, कॉपरेट करेंगे और कैपिटलिस्ट क्या करेंगे, जो भी उनको प्रॉफिट होगा वो उस प्रॉफिट से वर्कर के वेलफेयर का काम करेंगे। तो इस तरह उन्होंने कहा कि ऐसी हम सोसाइटी बनाएंगे जिससे कॉपरेशन आएगा और एक socialism का socialism की स्थापना होगी। ये कहते हैं रॉबर्ट ओवन। वहीं अगर मैं चार्ल्स फोरियर और सेंट साइमन की बात करूं, इन लोगों ने कहा कि हम कैपिटलिस्ट लोगों के कॉन्शियस मतलब उसके अंतरात्मा में चेंज लाएंगे, और अगर कैपिटलिस्ट लोगों के अंतरात्मा चेंज हो जाएगी तो जिससे क्या होगा, ये जो वर्कर क्लास की जो कंडीशन है वो अपने आप सुधर जाएगी।
लेकिन अगर हम प्रैक्टिकल में देखें, प्रैक्टिकलिटी में देखें, तो ये टोटली ये दोनों आइडिया को इम्प्लीमेंट करना टोटली इम्पॉसिबल है, ठीक है। इसलिए कार्ल मार्क्स ने इन्हें utopian socialism कहा था, ठीक है। तो आपको utopian socialism का आइडिया समझ आ गया। तो आपको मैं बता दूं, utopian socialism हमेशा एग्जाम में पूछता है कि इसके प्रोमिनेंट थिंकर कौन थे और इनसे इनका कोर आइडिया क्या था utopian socialism का। तो आपको बेसिकली इन तीनों थिंकर्स का नाम याद रखना है यहाँ पे। अब हम समझेंगे डेमोक्रेटिक socialism को। नाम से ही हमें पता चल रहा है कि ये टू टाइप्स ऑफ सिस्टम का कॉम्बिनेशन है। पहला है डेमोक्रेसी और दूसरा है socialism, ठीक है। और अगर हम इसका कोर आइडिया देखें तो ये ये कहता है कि जो स्टेट है वो एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है सोशल वेलफेयर को क्रिएट करने के लिए, इसलिए स्टेट को डेमोक्रेटिक होना चाहिए। और स्टेट ही जो है एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा हम socialism को स्टैब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। और हम ये देखते हैं कि जो डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट थिंकर हैं वो ये मानते हैं कि जो सोसाइटी में जो socialism की स्थापना होगी वो बहुत ही ज़्यादा इवोल्यूशनरी होगी और पीसफुल मैनर में होगी। मतलब हम socialism की स्थापना अचानक से क्रांति करके नहीं लाएंगे, हम इसको ग्रेजुअल प्रोसेस के थ्रू धीरे धीरे लेकर आएंगे, ठीक है। और इस तरह हम देखते हैं कि जो डेमोक्रेटिक socialism के द्वारा ये ये आर्ग्यू करता है कि हम जो सोसाइटी में जितने भी क्लास डिफरेंसेस हैं उसको हम पीसफुल मैनर में सॉल्व कर देंगे। तो हमने देखा कि जो डेमोक्रेटिक socialism है उसका अल्टीमेट गोल है वर्कर के एक्सप्लॉइटेशन को ख़त्म करके सोसाइटी में इक्वालिटी क्रिएट करना। और ये इक्वालिटी जो है वो कैसे आएगी, वो ये जो ये जो इक्वालिटी है वो socialism और डेमोक्रेसी के थ्रू आएगी। और मैं अगर डेमोक्रेटिक socialism के एग्जाम्पल्स की बात करूं तो बेसिकली ये आइडिया हमें वर्ल्ड के डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ में देखने को मिलता है, ठीक है। कई ऐसे पार्टी ऑर्गेनाइज की गई जो इस आइडिया को अडॉप्ट करती है और उसके पार्टी का कोर आइडियोलॉजी रही है। इसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ब्रिटिश ब्रिटिश लेबर पार्टी का, जो कि डेमोक्रेटिक socialism पे आधारित है। अब इस स्लाइड में हम जानेंगे fabian socialism के बारे में, ठीक है। तो फेबियन जो बेसिकली fabian socialism है वो socialism का एक ब्रिटिश वर्जन है जो कि 1884 में फेबियन सोसाइटी के द्वारा प्रोपेगेट किया गया था, ठीक है। तो अगर मैं इसके प्रोमिनेंट थिंकर की बात करूं तो इसमें आता है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का नाम, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम की दृष्टि से इसे याद रखना है। अगर मैं fabian socialism के कोर आइडिया की बात करूं तो ये Capitalist System को एक एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम मानता है। साथ ही साथ जो पॉलिटिकल पावर होती है उसके वो डिसेंट्रलाइजेशन की बात करता है और वो एक ऐसे सरकार और एक ऐसे गवर्नमेंट को सपोर्ट करता है जो कि इस डिसेंट्रलाइज गवर्नमेंट को रन करें, और वो जो रन करने वाले होंगे वो socialism के एक्सपर्ट्स होंगे, ठीक है। और वो गवर्नमेंट को आ, मतलब वो चीज़ों को डायरेक्शन देंगे सोशलिस्ट वे में, कि सोशल वेलफेयर को कैसे प्रमोट करना है, ठीक है। और इस तरह हम देखते हैं कि फेबियन सोशलिस्ट जो होते हैं वो दो वे में socialism को स्थापित करना चाहते हैं, पहले गवर्नमेंट के थ्रू और दूसरा डिसेंट्रलाइजेशन के थ्रू। और अगर मैं इंडिया में इसकी बात करूं तो इंडिया में जवाहरलाल नेहरू का नाम फेबियन सोशलिस्ट के रूप में आता है, क्योंकि जब हम उनके विचारों को पढ़ते हैं तब हमें पता चलता है कि वो भी कहीं ना कहीं, अ, डिसेंट्रलाइजेशन की बात करते हैं, socialism को डेमोक्रेसी के साथ मर्ज करके एक social democracy की बात करते हैं। अब हम समझेंगे इवोल्यूशनरी socialism मतलब विकासवादी समाजवाद को, जिसको इनिशियली फर्डिनेंड लास, लासेल ने एडवोकेट किया था, लेकिन बाद में इसके प्रोमिनेंट थिंकर के रूप में एडवर्ड बर्नस्टीन का नाम आता है, जिन्होंने अपने बुक एवोल्यूशनरी socialism में इसको डिस्कस किया था। और अगर मैं इवोल्यूशनरी socialism की कोर आइडिया की बात करूं तो, तो इसका मानना है कि जो सोसाइटी है, अगर हम उसका एनालिसिस करें तो सिर्फ इकोनॉमिक फैक्टर ही सोसाइटी को इम्पैक्ट नहीं करते, बल्कि यहाँ पे कई नॉन इकोनॉमिक फैक्टर भी होते हैं जो सोसाइटी और ह्यूमन लाइफ को इम्पैक्ट करते रहते हैं। इसलिए capitalism में ग्रेजुअल और पीसफुल चेंज लाकर ही हम सोसाइटी में socialism को स्टैब्लिश कर सकते हैं। और सेम यही बात हम डेमोक्रेटिक socialism में भी देखते हैं। इस तरह विकासवादी जो समाजवाद है या इवोल्यूशनरी socialism है वो, अ, इस, इस तरह सोशल वेलफेयर की बात करता है, और ये जो सोशल वेलफेयर के लिए वो टैक्सेशन सिस्टम को भी प्रमोट करता है, कुछ हद तक प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी प्रमोट करता है, है ना। तो आपको इस तरह इसका कोर आइडिया याद रखना है कि कैसे ये, किस तरह ये ग्रेजुअल चेंज की बात करता है, टैक्सेशन सिस्टम की बात करता है, पीसफुल, अ, सोसाइटी की बात करता है। और आपको ये भी याद रखना है कि एवोल्यूशनरी socialism के प्रोमिनेंट थिंकर एडवर्ड बर्नस्टीन थे। इस स्लाइड में हम guild socialism की चर्चा करेंगे, अ, जिसका एमरजेंस हमें ग्रेट ब्रिटेन में ट्वेंटी सेंचुरी के सेकेंड डिकेड में दिखाई देता है। और अगर मैं इसके प्रोमिनेंट थिंकर की बात करूं तो उसके प्रोमिनेंट थिंकर हैं डी एच कोल, ठीक है, जिन्होंने अपने book guild socialism a plan for economic recovery में, अ, इसकी चर्चा की और इसको डिस्क्राइब किया। जो guild socialism है वो कहीं ना कहीं जो वर्कर का एक्सप्लॉयटेशन है उसका रीज़न capitalism को समझता है और कहता है कि किसी भी सोसाइटी में डिफरेंट ऑक्यूपेशन के डिफरेंट ग्रुप्स होते हैं, या कहें तो उनका अपना संगठन होता है, उनका अपना एक यूनियन होता है, जो कभी भी कॉमन इंटरेस्ट को या कॉमन वेलफेयर को फुलफिल नहीं कर पाता। इसलिए सारे यूनियन, जितने भी ऑक्यूपेशन के यूनियंस है या ऑर्गेनाइजेशन है, उसको नेशनल लेवल पर इकट्ठा हो जाना चाहिए और एक गिल्ड का, का निर्माण करना चाहिए, मतलब एक गिल्ड क्रिएट करना चाहिए। और इस तरह उस गिल्ड को क्रिएट करके उन्हें कंट्री को गवर्न करना चाहिए और पीसफुल मैनर में socialism को, अ, क्रिएट करना चाहिए। इसको मैं आपको अगले स्लाइड में इमेज के थ्रू और एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगी।
इस इमेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डिफरेंट वर्क प्लेस हैं और ये डिफरेंट वर्क प्लेस के ऑर्गेनाइजेशंस हैं। ये ऑर्गेनाइजेशंस मिलके सिटी लेवल पे क्या करेंगे, गिल्ड्स क्रिएट करेंगे और ये गिल्ड्स क्या होंगे, रीजनल लेवल पर ये गिल्ड मिल करके रीजनल लेवल पे एक, एक नेशनल रीजनल गिल्ड बनाएंगे और ये रीजनल गिल्ड आपस में मिलकर, गिल्ड्स आपस में मिलकर एक नेशनल गिल्ड्स बनाएंगे जो कि कंज्यूमर कोऑपरेटिव्स को रिप्रेजेंट करेंगे, कलेक्टिव यूटिलिटीज़ काउंसिल को कर-, को रिप्रेजेंट करेंगे और कल्चरल काउंसिल को भी रिप्रेजेंट करेंगे। इस तरह ये सारे गिल्ड मिलकर नेशनल कम्यून बनाएंगे, एक नेशनल गिल्ड बनाएंगे और कंट्री को गवर्न करेंगे। तो आई होप आपको इस तरह guild socialism समझ आ गया होगा, जिसमें आपको, अ, जी डी एच कोल का नाम याद रखना है, इनकी, इनके कोटेशन पूछे जाते हैं और इनके बुक का नाम भी पूछा जाता है। तो ये एग्ज़ाम नेट के लिए, नेट के पर्सपेक्टिव से तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह हमने socialism को समझा, socialism के Characteristics देखे, उनके प्रकार को देखे और करंट सिचुएशन से भी डील किया socialism में। अ, अब हम इसके कुछ क्रिटिसिज्म को देखते हैं। तो इसमें सबसे पहला क्रिटिसिज्म इस बात पे होता है कि यहाँ पे स्टेट को, अ, व्यक्ति से ज़्यादा वैल्यू दे दी जाती है, ठीक है। और वहीं अगर दूसरा देखें तो इसमें सेंट्रलाइजेशन इतना होता है कि यहाँ पे सारी चीज़ों को ब्यूरोक्रेसी कंट्रोल करने लगती है। वहीं अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूँ तो socialism में क्या होता है, कंपटीशन नहीं होता, इसलिए वहाँ पे जो प्रोडक्शन का जो क्वालिटी होती है, जो एफिशिएंसी होती है, उसमें कमी आ जाती है। और सारा चीज़ जो है वो राज्य जो है राज्य के, के ऊपर डिपेंड करता है, राज्य ही सबको डिस्ट्रीब्यूट करता है, राज्य ही सारा कंट्रोल करता है। इससे क्या होता है, स्टेट के ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन आ जाता है। और अगर हम देखें जहाँ पे राज्य चीज़ों को कंट्रोल करता है, जहाँ के मार्केट को राज्य कैप्चर करके रखता है या नियंत्रण में रखता है, वहाँ पे हमेशा व्यक्ति की स्वतंत्रता जो होती है वो हार्म होती है, जो हमें socialism में भी दिखाई देती है, ठीक है। और वहीं जब सारी चीज़ें राज्य कंट्रोल कर रहा है तो व्यक्ति के पास ऑक्यूपेशन का फ्रीडम नहीं होगा, वो अपने हिसाब से ऑक्यूपेशन चेंज, अ, चूज़ नहीं कर सकता। वहीं लास्ट में देखूँ तो हम यहाँ पे देखते हैं कि जो socialism में होता है, जो सारा जो सिस्टम होता है socialism का, वो एंटायरली सेंट्रलाइज्ड होता है, मतलब केंद्रीकृत होता है, सारी चीज़ें स्टेट के कंट्रोल में होती है। तो ये था मेरा socialism का लेक्चर। आई होप आपको ये चीज़ कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको इसी तरह के और भी वीडियोस देखने हैं तो please do like, share and subscribe my channel. और अगर आप political science रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट Books के पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हैं।